हेलो दोस्तों, मैं हूं सोनाली और Sona's Cooking Channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं bhindi ki sabji. तो चलिए recipe की शुरुआत करते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन को 2 मिनट तक प्री हीट कर लिया है। अब मैंने यहाँ पर ली हुई है 250 ग्राम भिंडी। आप आपके हिसाब से भिंडी ले सकते हो। तो चलिए मैंने यहाँ पर पैन को गर्म कर लिया है और उस पैन में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ भिंडी। पहले तो यहाँ पर हम भिंडी को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। एक बार ये अच्छे से फ्राई हो जाए तभी हमें भिंडी को तड़का लगाना है। तो चलिए ये जो भिंडी है ये हम फ्राई कर लेते हैं। यहाँ पर आप थोड़ा सा बड़े पैन का इस्तेमाल कीजिएगा, मेरा पैन यहाँ पर थोड़ा सा छोटा पड़ गया है। अब हम इसमें डाल देंगे 2 टेबलस्पून ऑयल। इस ऑयल डालने के बाद हमें इसे फिर से फ्राई कर लेना है। भिंडी को ब्राउन कलर आने तक हमें इसे अच्छे से फ्राई कर लेना है और यहाँ पर ये फ्राई करने के बाद आधा पक जाएगा। तो चलिए इस भिंडी को हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। तो जैसे कि आप देख रहे हो मैंने भिंडी को यहाँ पर निकाल लिया है। एक बार हम इस भिंडी को इस प्लेट में निकाल दें तभी हमें तड़के की तैयारी कर लेनी चाहिए। यहाँ पर मैंने 3 टेबलस्पून ऑयल लिया हुआ है तड़का बनाने के लिए और इसमें मैं डाल रही हूँ 1 छोटी चम्मच राई यानी कि मस्टर्ड सीड्स। जब ये राई चटकने लगे तब हम इसमें डाल देंगे 1 छोटी चम्मच जीरा यानी कि क्यूमिन सीड्स। जब ये दोनों अच्छे से स्प्लेटर होने लगे तब हम इसमें डाल देंगे लहसुन की कलियां। मैंने तकरीबन 5 लहसुन की इस तरह से पेस्ट कर ली है और हम इस लहसुन को इसमें डाल देंगे। एक बार अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे करी पत्ता। यहाँ पर मैंने 8 से 9 करी पत्ते का इस्तेमाल किया है। इस करी पत्ते से हमारी भिंडी को बहुत अच्छा स्वाद आ जाएगा। अब मैंने यहाँ पर एक टमाटो काट कर लिया है और अब हम यहाँ पर टमाटो को इस्तेमाल कर रहे हैं। इन सभी को हमें अच्छे से फ्राई कर लेना है। जब तक इस टमाटर का कलर चेंज ना हो जाए तब तक हमें इसे ऐसे हिलाते ही रहना है और इसे हमें अच्छे से सोते कर लेना है। जैसे कि आप देख रहे हो ये अब फ्राई हो चुका है। उसके बाद हम यहाँ पर डाल देंगे 1/4 छोटी चम्मच टर्मरिक पाउडर। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है 1 छोटी चम्मच रेड चिली पाउडर। आप अपने हिसाब से स्पाइसी बना सकते हो, लेकिन ये मात्रा परफेक्ट है। और यहाँ पर अब हम डाल रहे हैं 1 छोटी चम्मच नमक। नमक का इस्तेमाल आप अपने स्वादानुसार कर सकते हो। इन सभी को हमें 2 मिनट तक अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद हमें डाल देना है फ्राई की हुई भिंडी। जैसे कि आप देख रहे हो हमारी भिंडी बहुत ही अच्छी दिख रही है। तो इन सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है और उसके बाद एक बार ये अच्छे से मिक्स हो जाए तब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी। यहाँ पर मैंने 1 बाउल पानी का इस्तेमाल किया है। हमारी भिंडी लगभग बन चुकी है। इस भिंडी को आप तकरीबन 5 मिनट तक कुक कर लेना।
तो दोस्तों, आपको ये रेसिपी कैसी लगी हमें ज़रूर बताना और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।